हेलो एवर्वान कैसे आप आज मैं आपको बताने वाला हूं दस ऐसी आप जिनके द्वारा स्ट्वेंट्स गर पर रहते हुई अपनी पढ़ाई कर सकते हैं जैसे कि आप जानते हूं कि कोरोना मामारी के विजिसे स्कूल के अभी ओपन होने की संबावना बहुत ही कम है तो ऐ एकड़नि किड्स यह दिस इस एक ग्रेट एप ओर स्मॉल किड्स जिसमें हजारो एजूकेशनल एक्तिविटीज हैं बुक्स हैं सॉंग्स हैं गेम से हैं और रैंस हैं जो बच्चों की रेडिंग और राइटिंग को इंप्रोव करते हैं और दिसस अबसूलोटली फ्यों क पोस्ट एबलेबल है तो आप इसको अपने मुबाइल में इस्ट्रॉल कर सकते हो अपने छोटे बच्चों के लिए सेकिंड एप है आपकी इपार्ट साला जिसको एंसे आर्टी और एच आरडी हुमन रिसोर्स डवलप्मेंट ने डवलप कर जिसके अंदर सबी इस अबलेबल है जैसे कि आपका टेक्स्ट बॉक है ओडियो है वीडियो है और यह सबी के लिए यूजफुल है च्ट्रॉइंट्स के लिए भी आपकी फिर यूप कोस्ट अबलेबल है जितनी भी ऐप में यहाँ पे ढिस्क्ष करोंगा उनके लिंक आप डिसस्क्रपिशन में देख सकते हो उसा आप4 डिरेक्ट ली उनको डांलोड कर सकते हो नेक्स्ट एक्षर आपकी विकिपिडिया विकिपिटिया का नाम आपने सुनाये हो होगा विकिपेडिया दर्वर्ज लार्जर्ट सोर्स ओप इन्फॉर्मेशन इड़ फ्री एंड फ्री ओप चार्च इस एंसाइक्लोपीडिया पूरा-पूरे सूचना का अथा समंदर है यह तो इस एप को भी आप डाउनलोड करके इंस्टोल करके अपनी जो भी क्वैरीज है जो भी कोई आर्टिकल्स है उनको आप एडिट भी कर सकते हों तो यह भी आपकी फिर्योप पोस्ट एवलेबल है विकिपेडिया तो फोर्थ बन है आपकी बाईजू बाईजू अपने नाम सुना होगा वर्ड लार्जेस्ट प्लेटफार्म पोर स्कूल स्ट्रेंड विद बीडिफुल एप है फोर्थ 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 क्लास च्ट्रेंड आइज इसका लेकेस्ट वर्जन है वो उफर करता है फ्री लाइफ क्लासेज बाईदा एडियाज बेट टीचर्स बाई जूज जिसको डवलब किया था बाई जूज रविंद्र ने जो के रहने वाले है ज नेक्स्ट एप है आपकी वेदान्तू दा लाइव लर्निंग एप क्वाल्टी एजिकेशन फ्रॉम दा कंफर्ट ओप यूर हॉम क्लास फर्स से लेके क्लास 12 के आपके सभी बोड़ आई सेसी ओ या सीवेसी बोड़ हो और चाहे आपके इसमें सभी सब्जेक्ट कवर होते ह आपके साइंस का है मैप का है और आपको आड़ी सर्मा है या आरेस अग्रवाल है उस सभी बुक के सॉलूशन्स आपको इस एप में मिल जाएंगे और नेक्स्ट एप आपकी माइक्रोसोव्ट लेंस जैसे कि आप स्टुड़ी करते हो तो आपको बहुत आपको कोई भी डोकुमेंट स्कैन करना पर नपहुत होगो तो यह आपका इपकेट पीडियप स्केनर की तरह आप इसको स्तेमाल कर सकते हो इसको आप और और एपने आप वाइट जो भी आप पिक लोगों उसको आप चीक कर सकते हो या परिटी फॉर्मट Lesson में कर सकते हो तो यह भी आपकी बहुत भी बढ़िया है जिसके बढ़ जरूरी है यह भी आपके मोबाइल में होना इसका नाट एप आपकी केक देखे आज गाल इंग्लिस को सीखना बहुत जरूरी है तो इसके लिए आपके पास है केक इंग्लिस लर्निंग एप लर्न रियल इंग्लिस फ्रम दा वीडियो वीडियो के द्वारा आप इंग्लिस सीख सकते हो बहुत ही फास्ट और कम्प्लिटली फ्री ओप कोस्ट है इसमें आप परनिंसेशन अपना चेक कर सकते हो तो इस एप को भी आपको यूज करके देखना चाहिए नेक्स्ट वन है आपकी डाउटनेट यह एक स्टिडी एप है फ्रीयो पोस्ट है विट एंशियार्टी सोलुसंस जिसमें आप अगर कंपेटेटी एक्जाम्स है आई- अगर्वाल तो आप उसकी एक पिक लेके इसमें वह करोंगे तो विदिन थ्री सेकेंड उसका आपको वीडियो के फॉर्म में आप उसका सोलुसंट पासकते हो नेक्स्ट एप है अपकी अन एकड्मी इसी तरी की एप है जो हाई क्वाल्टी कोर्स प्रोवाइड कराती है जो पैसुनेट लर्नर्स हैं लेकिन यह एक पेड एप है इसके लिए आपको पैसा देना पड़ेगा लेकिन यह बहुत ही अच्छी एप है इस्पेशली उन लोगों के लिए जो कम्पिटिटी एक्जाम की तेयारी करते हैं जिसे की आई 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 टी का है निट का है एंडिये है या सीडियेस है एर फोर्स का है तो उनके लिए यह बहुत ही अच्छी है इसके बाद आता है आपका U Dictionary ये आप जितनी भी अगर आपको अपनी vocabulary को बढ़ाना है ये आपके वोकेबलरी बढ़ाता है इसमें आप अपनी जितनी भी words है उनको Hindi to English या English to Hindi convert भी कर सकते हो तो ये भी app आपके mobiles के अंदर होनी चाहिए इसके दोरा आप अपनी vocabulary को बढ़ाने के साथ साथ अपने English में translation भी कर सकते हो तो ये दस बहुत ही important apps के बार में मैंने discuss किया उमीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आए होगे पसंद आए है तो please like, share और subscribe करें thank you so much